आप देखिएगा पूरा पानी भरा हुआ है और अभी चूंकि इस मोहनपुरा डैम का केवल एक गेट खुला है, वो गेट आप देख लीजिए, क्या खतरनाक दृश्य है, आप आवाज़ से अंदाज़ा लगा सकते हैं। यहाँ पर खड़े होने में पैर कांपते हैं सर, इसलिए इस डैम के ऊपर आने की परमिशन नहीं होती है किसी को। देश के नामी डैमों में से एक है, 2500 करोड़ की लागत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राजगढ़ जिले वासियों को यह सौगात दी थी। केंद्र सरकार का एक ड्रीम प्रोजेक्ट ये रहा है। जी नमस्कार राजगढ़ वासियों, मेरा नाम कृष्णपाल राठौर है और आप MHARO RAJGARH का यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इस वक्त हम मोहनपुरा डैम पर खड़े हैं। आज राजगढ़ वासियों को दिखाया जाएगा कि मोहनपुरा जो डैम है वो किस तरीके से चलता है, क्या-क्या उसमें व्यवस्था है, कितने गेट लगे हुए हैं और गेट कहाँ पर लगे हुए हैं, कैसे खुलते हैं, कैसे बंद होते हैं, कितने दरवाजे यहाँ पर लगे हुए हैं, तमाम सारी चीज़ें हम आपको इस स्पेशल स्टोरी में दिखाएंगे। बहरहाल आपको इस डैम की जानकारी दे देते हैं। ये देश के नामी डैमों में से एक है जो हमारे राजगढ़ ज़िले में बना हुआ है और 2500 करोड़ रुपए की लागत से बना हुआ है। इंटरनेट के मुताबिक 2500 करोड़ रुपए की लागत से ये डैम का निर्माण कार्य हुआ है। इस डैम का लोकार्पण जो है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वयं अपने हाथों से किया था। एक डैम कुंडालिया डैम था जो जिनका लोकार्पण भी प्रधानमंत्री मोदी ने किया था। तो ये राजगढ़ के लिए एक बड़ी सौगात है, किसानों के लिए एक बड़ी सौगात है। जिन किसानों की फसलें डूब में आती है, जिन किसानों के खेत डूब में आते हैं, उनको उचित मुआवजा सरकार की तरफ से दे दिया गया है। अब ये अनंत तक दिखाइए जरा दिलीप, मोहनपुरा डैम जो है वो कितना पानी समाहित रखता है। अनंत तक आप देखेंगे तो पानी ही पानी आपको नजर आएगा, पानी ही पानी आपको नजर आएगा। राजगढ़ में पानी की कमी हो नहीं सकती क्योंकि मोहनपुरा और कुंडालिया डैम बनने से राजगढ़ जिले का जल स्तर काफ़ी हद तक बढ़ा है। अभी कुछ दिनों पहले गेट खोले गए थे ना भैया, यहाँ पर कुछ दिनों पहले गेट यहाँ पर खोले गए थे, जिसकी वजह से ये डैम काफ़ी हद तक खाली हुआ है। भारी बारिश की वजह से ये डैम लबालब भरा हुआ था, लेकिन आज आपको दिखाते हैं कि ये मोहनपुरा डैम में की एक खासियत है। खासियत ये है कि इसमें 17 गेट बने हुए हैं और 17 गेट का जो कंट्रोल रूम है वो अलग-अलग है, जैसा हमने कुंडालिया में आपको दिखाया था। और इन 17 गेटों को ऑपरेट करने के लिए एक स्पेशल कंट्रोल रूम बनाया गया है, यानी कि आप एक गेट को एक कंट्रोल रूम से भी कंट्रोल कर सकते हैं और 17 गेटों को 17 गेट से भी आप 17 गेटों को 17 के 17 ही गेटों को आप एक कंट्रोल रूम से भी कंट्रोल कर सकते हैं। और ये नामी इंजीनियरों ने, देश के नामी इंजीनियरों ने ये प्रोजेक्ट खड़ा किया था। ये एक ड्रीम प्रोजेक्ट था पूरे भारत के लिए, पूरे राजगढ़ जिले के लिए ये एक ड्रीम प्रोजेक्ट था। ये गेट नंबर 17 पे हम खड़े हुए हैं, देख लीजिएगा।
गेट नंबर सत्रह पे खड़े हुए हैं। कितनी ऊंचाई से आप इस गेट को देख पा रहे हैं? मोहनपुरा का ये गेट है। मोहन परियोजना में, mohanpura pariyojana बांध में करोड़ों रुपए सरकार ने खर्च किए हैं, करोड़ों रुपए लगाए हैं। राजगढ़ जिले के लिए केंद्र सरकार ने एक बड़ी सौगात दी है, केंद्र सरकार का धन्यवाद देना चाहिए। थोड़ा सा और आगे चलते हैं ताकि राजगढ़ जिले वासियों को दिखाया जाए कि जो मोहनपुरा डैम है वो आपने करीब से, आप घूमने तो आए होंगे लेकिन जो जानकारियां हैं वो जानकारियां आपको नहीं होगी। हम तीसरे चौथे गेट पे भी चलेंगे दिलीप, ताकि वहां से दिखाया जाए जो गेट अभी खुला हुआ है। गेट नंबर सोलह है, थोड़ा और आगे चलते हैं, ये नज़ारा दिखाते चलिएगा। गेट जब खुलते हैं तो ये सूखी जगह जो आप देख रहे हैं पूरी तरह से लबालब पानी से भर जाती है और एक पुल आप देख रहे होंगे, वो पुल भी जो है वो लबालब भर जाता है। तो ये तमाम सारी चीज़ें हैं, आप देख सकते हैं। इधर पूरा पानी जमा होता है मोहनपुरा डैम का और इधर की साइड छोड़ा जाता है। देश के नामी डैमों में से एक है, 2500 करोड़ की लागत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राजगढ़ जिले वासियों को यह सौगात दी थी। केंद्र सरकार का एक ड्रीम प्रोजेक्ट ये रहा है और कई सारी जानकारियां हैं। ये देखिए, अगर गेट नंबर 15 को हमें कंट्रोल करना है तो इसके अंदर मशीनरी लगी हुई है। गेट नंबर 14 है, माफ़ कीजिएगा, तो इसके अंदर मशीनें लगी हुई हैं और हर गेट की अलग-अलग मशीनें हैं, लेकिन कुछ इमरजेंसी अगर हो जाती है तो इन सत्रह गेटों को एक कंट्रोल रूम से भी कंट्रोल किया जा सकता है, जैसा हमने कुंडालिया में आपको दिखाया था। अभी यहाँ पर अधिकारी लोग मौजूद नहीं हैं, इसलिए हम आपको डिटेल नहीं दे सकते, नहीं तो कमरा खुलवा कर हम आपको दिखाते कि किस तरह से मशीनों से ऑपरेट किया जाता है। ये देखिएगा, सुंदरता भी है यहाँ पर, कई सारे लोग पिकनिक के हिसाब से आते हैं। एक गेट यहाँ पर खुला हुआ है, थोड़ा हम तेज़ी से चलकर आपको दिखाते हैं कि वो गेट जो खुला हुआ है वहाँ का नज़ारा क्या है। आपको यकीन और विश्वास पूरा होना चाहिए कि मोहनपुरा डैम जो परियोजना है वो वाकई में राजगढ़ ज़िले के लिए वरदान है, राजगढ़ के किसानों के लिए वरदान है। एक गेट अभी खुला हुआ है, ये देखिएगा, ये देखिएगा, हम नज़दीक से आपको दिखाते हैं। वैसे आवाज़ से ही डर लग रहा है, लेकिन नज़दीक जाने की कोशिश करते हैं, नज़दीक से आपको दिखाने की कोशिश करते हैं कि ये जो गेट है, ये देखिएगा। दिलीप ज़रा पानी दिखा दीजिए यहाँ से, और ज़रा आराम से आइएगा, पानी भरा हुआ है, आराम से ज़रा आइएगा दिलीप। तो मोहनपुरा में हम खड़े हैं इस वक्त, मोहनपुरा डैम पर। आप देख लीजिए ये गेट खुला हुआ है इस वक्त, नज़दीक से आपको दिखाते हैं कितनी स्पीड से, कितनी तेजी से पानी जा रहा है। यहाँ से देखने में भी डर लग रहा है। ये राजगढ़ का मोहनपुरा डैम है, इसका ये गेट खुला हुआ है। हम बिल्कुल नज़दीक से आपको दिखाते हैं कि ये गेट जो जब खोला तो ये आधा गेट खुला हुआ है, पूरा गेट नहीं खुला हुआ है। अगर पूरा गेट खुलता तो ये सामने जो रेलिंग दिख रही है ना आपको, वहां से पानी ऊपर जाता। ये सामने जब आपको रेलिंग दिख रही है वहां से पानी ऊपर जाता।
ये देखिए, ये कैमरे में रेलिंग दिखाई है ये वाली, तो ये पानी ऊपर जाता है इसके भी। तो ये गेट जब आधा खुला हुआ है अभी, अगर पूरा खुलता तो ये जब जहाँ पर हम खड़े हैं इस वक्त, यहाँ से इसकी आवाज़ से ही डर लगता है, क्योंकि ये मोहनपुरा जो डैम है ये काफ़ी बड़ा डैम है। आप देखिएगा पूरा पानी भरा हुआ है और अभी चूंकि इस मोहनपुरा डैम का केवल एक गेट खुला है, वो गेट आप देख लीजिए, क्या खतरनाक दृश्य है, आप आवाज़ से अंदाज़ा लगा सकते हैं। यहाँ पर खड़े होने में पैर कांपते हैं सर, इसलिए इस डैम के ऊपर आने की परमिशन नहीं होती है किसी को जब गेट खोला जाता है, क्योंकि गेट जब खोला जाता है तो इस तरह की आवाज़ें आती है, इस तरह की आवाज़ें आती है और खतरा भी होता है। जो बांध बने होते हैं उन पर खतरा भी होता है, इसलिए पब्लिक को जो है वो आने की परमिशन अभी नहीं है। बारिश के दिनों में काफ़ी कम लोग यहाँ पर इस बांध पर आ पाते हैं। वहाँ तक बना हुआ है ये डैम, हम वहाँ से चलकर आए हैं, आप देख लीजिएगा। mohanpura pariyojana का ये डैम है, राजगढ़वासी इस डैम को ध्यान से देख लीजिएगा। 2500 करोड़ रुपए की लागत से ये डैम बना है और ये जो पानी का ये जो फ्लो है, ये एक गेट खोला गया है और इसका दृश्य आप देख सकते हैं। आपको इधर से भी थोड़ा दिखा देते हैं कि दूर से ये दृश्य कैसा लगता है। जब मोहनपुरा गेट, मोहनपुरा डैम का गेट जब खोला जाता है तो वो दृश्य कैसा दिखता है आप देखिएगा, यहाँ से भी देख लीजिएगा कितना खतरनाक दृश्य है। और ये जब सारे के सारे गेट खोले जाते हैं, सत्रह के सत्रह गेट जब खोले जाते हैं तो बहुत इमरजेंसी, बहुत अर्जेंसी में खोले जाते हैं, जब बहुत ज़्यादा बारिश हो जाती है, ये डैम जब ओवरफ्लो होने लगता है। तो ये मोहनपुरा की परियोजना थी, मोहनपुरा डैम की जो चीज़ें थी वो हमने आपको बताई है। एक बार और रिपीट करते हैं कि 2500 करोड़ रुपए की लागत का ये डैम है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है उन्होंने इसका लोकार्पण किया था, उद्घाटन उसका प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया था और राजगढ़ के लिए एक बड़ी सौगात है। राजगढ़वासी इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।